Hello students, next हम स्टार्ट करेंगे एग्जाम्पल नंबर वन। एग्जाम्पल्स करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसके लिए, जब तक आपको एग्जाम्पल्स क्लियर नहीं होंगे एक्सरसाइज का कंसेप्ट पता नहीं चलेगा। देखो यहाँ आपको पाई चार्ट पे क्वेश्चन दे रखा है, परसेंटेज दे रखी है सबका कि जो वेरियस आइटम्स यूज हो रहे हैं आपके हाउस में, जैसे कि हाउस रेंट पे आप टेन परसेंट दे रहे हो, ट्रांसपोर्ट पे फाइव परसेंट दे रहे हो, अदर पे ट्वेंटी परसेंट खर्च कर रहे हो, सेविंग पे फिफ्टीन परसेंट, क्लोथ पे टेन परसेंट, फूड पे twenty five percent, fifteen percent like that, है ना। ऐसे करके आप टोटल आपका जो खर्च है, जो भी आपका अमाउंट मिलता है आपको, वो खर्च करते हो। फर्स्ट क्वेश्चन में जो पूछा है, on which item the expenditure was maximum. Expenditure maximum, सबसे ज्यादा खर्च किसके ऊपर हो रहा है, आप देखो यहाँ पर सबसे ज्यादा खर्च किस पर हो रहा है, ट्वेंटी फाइव परसेंट हो रहा है फूड पर। The expenditure was maximum on food, कितना हो रहा है, ट्वेंटी फाइव परसेंट। सेकंड देखो, expenditure of on which item is equal to the total saving. Total saving कितनी है आपकी, फिफ्टीन परसेंट। फिफ्टीन परसेंट किसके इक्वल हो रहा है, देखो एजुकेशन ऑफ चिल्ड्रन। तो मैं लिखूंगा यहाँ पर expenditure on education for children is equal to savings, that is fifteen percent. आया समझ में? ठीक। नेक्स्ट देखो third case, if the monthly saving of family three thousand है, ये बोल रहा है ऐसा कि थ्री थाउजेंड मंथली सेविंग है और एक्चुअल के अंदर ये कितना है, फिफ्टीन परसेंट होता है। Okay, what is the monthly expenditure on clothes. ठीक, अब मेरी बात ध्यान से सुनना, फिफ्टीन परसेंट जो सेविंग है वो एक्चुअल में थ्री थाउजेंड रुपीज के बराबर है, यानी एक परसेंट अगर आपको निकालना है एक परसेंट, तो एक परसेंट में कितने रुपीज हो जाएंगे, three thousand upon fifteen rupees. ये एक परसेंट का मतलब है। आपसे मंथली एक्सपेंडिचर किसका मांग रहा है, क्लोथिस का मांग रहा है, फिफ्टीन टू जा थर्टी, टू हंड्रेड रुपीज एक परसेंट के बराबर है। ये जो हंड्रेड परसेंट है उसमें क्या है, एक परसेंट के इक्वल टू हंड्रेड रुपीज है। ये मैंने फिफ्टीन को नीचे भेज दिया, एक परसेंट छोड़ दिया यहाँ पर। अब monthly expenditure, monthly expenditure on clothes, clothes कितने आपके पास, टेन परसेंट है। अब देखो एक परसेंट में कितने रुपए खर्च हो रहे हैं, टू हंड्रेड रुपीज खर्च हो रहे हैं, तो टेन परसेंट में कितने खर्च होंगे, ऑब्वियसली बात है टू हंड्रेड मल्टीप्लाई टेन, यानी टू थाउजेंड रुपीज एक्सपेंड होंगे आपके किस पर, क्लोथिस पर। क्लियर है? ये आपका आंसर हो गया। बताओ क्या समझ में नहीं आया? क्लियर है? Example number one complete.